तो हाँ यार आज हम लोग बात करने वाले हैं सेट डेटा इस्ट्रक्चर के बारे में और सेट यार कुछ नहीं है बस वह यह जो आप लोग यार 11 12 में जो मैथ में पढ़े थे न की बाई सेट यह होता है और उसके अंदर हम लोग यार डूब्लीकेट वैलूस असाइन नहीं gårगा जीरो अएट Dieu तो यह जीरो एट माइनस आ मेरा माइनस है माईनस मिल गया मुझे और जी रो एड हाःट फञ और बोलूँगा की सेट इन पौइफन नाम से एक फॉल्डर मनाओं गा और यहां से मैं क्या करता हूँ एक फाइल बनाता हुं से .py नाम से ठीक है, तो आज थोड़ा सा हम लोग इस फाइल के अंदर काम कर लेते हैं, और फिर देखेंगे कि कैसे हम लोग चीजों को बनाएंगे, इस VS Code का यूज करके अच्छा सा प्रोजेक्ट बनाएंगे, उसमें देखेंगे, और अच्छे से इसको यूज करना ठीक है, यहां बस मैं क्या करता हूँ, मैं एक set बनाता हूँ, माई set नाम का, और इसके अंदर हम लोग values को insert करेंगे, ठीक है, तो यहां से मैं कुछ इस तरकसे set बना सकता हूँ, और set के अंदर क्या करेंगे, हम लोग elements को add करेंगे, तो जो मेरे set है, वो यार curly bracket से बनता है, और कि दो element है मेरे पस, और अगर इसको मैं print करना चाहतू, तो इस तरीके से मैं my set को print करूँआ, ठीक है, आप लोग इसका type प्रिंट करना चाहतू, तो कुछ इस तरकसे type करके, आप लोग बोलोगे, my set और इसका type बता दो, ठीक है, तो इसका type भी मिल जाएगा, तो इसको run करत मैं यहां से, code runner से, और यह मुझे auto-twin देगा, कि भाई, यह यहां आपका set और इसके अंदर दो element है, तो मैंने starting में बात किया था, कि जो हमारा set है, उसके अंदर हमनों duplicate values नहीं डाल सकते, ठीक है, तो यहां बस मैं अगर chat GPT के अंदर जाऊं, ठीक है, और तो देखू, तो set को ऐसे बनाएंगे, ऐसे print करेंगे, ठीक है, और duplicates are automatically removed, अगर duplicate values अगर add करता भी हूँ, ठीक है, तो वो automatically remove हो जागा, तो जैसे कि यहां पस मैं एक और apple बोल देता हूँ, ठीक है, apple बोल देता हूँ, और इसको अब फिर से run करता हूँ, तो देखते हैं, एक और apple print होना चा यहां यहां तो एक ही apple print हो रहा है, तो यह क्या करता है, duplicate values को automatic remove करता है, ठीक है, और क्या बोल रहा है, कि हम लोग इसके अंदर add कर सकते हैं, elements को और remove कर सकते, add करने के लिए add method का use करेंगे, and remove करने के लिए remove method करती है, तो जैसे कि मुझे add करना है, एक नय element ही है, तो मैं क्य क्या करूँगा, myset.add करूँगा ठीक, और इसके अंदर मैं add कर देता हूँ, बोलूँगा की भई मुझे add कर के दे दू, cherry, ठीक है, तो cherry को मैं add कर लूँगा, और इसने कुछ इस तरह से add किया, ठीक है, तो add करूँगा, और मैं क्या करता हूँ, जो यह वाले statement इसको comment करू ठीक है, तो मैंने add कर लिया, ठीक है, तो अब इसको run करता हूँ, तो मुझे apple, cherry and banana, तीनो अब fruits मुझे मिल गए, ठीक है, अब मुझे इसके अंदर से कुछ remove कर रहा है, तो myset.remove method का use करूँगा, ठीक है, और इसको बोलूँगा की, तुम क्या करो, यहां से remove कर दो, मेरे cherry कर दो ठीक है, तो लो जी remove कर देते हैं, रन करते हैं, देखते हैं, यह क्या हो गया, इसको run करते हैं, और हाँ, अब मेरे पास है, apple and banana दो elements ठीक है, तो एक pop method भी है, यहां पस, इसको मैं comment करता हूँ, ठीक है, myset.pop ठीक है, तो pop method क्या करता है, यह कोई element नहीं लेता ठीक है, यह कोई parameter नहीं लेता, और यह क्या कर देता है, देखते हैं, करता क्या है, इसको run करके, तो यह क्या करेगा, यह एक element को delete कर देगा, ठीक है, तो यह क्या करता है, last से एक element को delete कर देगा, remove and return an arbitrary set element, तो arbitrary set of element, मतलब यह बोर रहा है कि, यार कोई भी random element को यह remove करके, return कर देता ह रहे हैं तो अगर मैं इसको रि्मूल करूं करूं करों तो यह मुझे क्या करईगा कोई एकotes रिमूल करके देगा थिक है और रण करता हूं करता हूं नहीं आप तो इस बार उसमे always यहां कोए्ति करें तो डिन्याथ Round कर दिया आपन को एकूल इंटर सेक्षन है डिफरेंस है ठीक है तो जैसे कि इन्होंने दो सेट लिया है तो मैं इसको कॉपी करता हूं अपनी इसमें और इसको मैं कमेंट कर देता हूं इसको भी कमेंट कर देता हूं और जरुद नहीं इसको comment करनें कर ठीक है तो हमने यहाँ पस दो set लिया है थी है तो दो set हम लोगों नहीं लिया है अब मुझे क्या करनें इन दोनों का union निकालना है ठीक है तो मैं union is equal to अब यहाँ करूँगा set one dot union करूँगा और यहाँ पस मैं pass कर दोगा set तो set बनका set two के साथ union कर दो ठीक है और अगर मैं इसको print करता हूँ ठीक कुछ इस तरीका से union तो यह क्या करेगा अब union क्या होता है यह और इस जो मेरा यह वाला set है और यह वाला set दोनों को add कर दो दोनों को जोड़ दो दोनों का union निकाल दो ठीक है तो अभी क्या करता हूँ रन करूँगा और देखो यहां पस जो four or five था वह रिमूव हो गया है दो बर यहां पस insert हुग four five तो इसने क्या कर दिया एक four और five उसको रिमूव कर दिया और इस तरह से मैं union निकाल सकता हूँ और इसी दरीके से मैं क्या कर सकता हूँ इंटर सेक्शन भी निकाल सकता हूँ ठीक है यह कुछ इस तरह से बोलूगा की मुझे इसका इंटर सेक्शन थीक है तो इसका इंटर सेक्शन चाहिए तो मैं बोलूगा की तुम बोले लो set और इंट कर देता हूं इसको और इसको मैं प्रिंट करूंगो तो यह क्या बोलेगा की 45 तो दोनों में जो common value है उनको लेगा और माकी values को remove कर देता है हमारा intersection जो operation है वो ठी है तो अभी और भी operation से जैसे की difference इनको आप आप लोग यार खुझ से करके देखो symmetric difference कैसे करते हैं यह आप लोग यहां से देख सकते हो ठीक है बहुत ही आसान है आप लोग simple इसका यूज करके देखो और आपको समझ आ जाएगा और इसके अंदर हम लोग आइट्रेटिंग आइट्रेट भी कर सकते हैं एक सेट को कुछ इस तरह से जैसे की मैं अगर आइट्रेट करना चाहूँ अपनी यह वाला सेट वन को मैं क्या करूंगा जाओ बन अघर प्रिंट करूंगा यहाँ आइट्रेट्रेट्रेट कोतोओ मुझे प्रिंट होके मील जाया तो अभी कहलए मैं इन को कमेंट कर देता हूं और बोलूंगा उँम थोड़ा नीचे आ जाँ क्लियर करता हूं तर्मिनल और बोलूंगा कि लो जी इसको रन कर दो तो जितने भी एलिमेंट से मेरे सेट के अंदर सेट वन के अंदर वो मुझे प्रिंट होके मिल जा गया तो बस इतना ही है और कुछ जादा इसमें खास नहीं है एक अपडेट का मिथड भी आता है आपस हम हमारे सेट के अंदर यह रिमूव पॉप हम लोगों ने देख लिया सिमेट्रिक डिफरेंस यह यूनियन अपडेट तो अपडेट सेट विड़ यूनियन अपड़ आफ दिस सेट एंड अधर ठीक है तो इसको तुम लोग यार यूज करके देखो और जैसे एक डिसकार्ड करता हैं और जी सिम्मेट करता है चिंगे और के और हम लोगों देखेंगे नेकट विडिए सिपसे क्या है से कि यहन की मादियां से आप लोग जॉाइन कर सकते हो, प्लस कभी यूज कर सकते हो अगर मैं सही हूं तो चलो इसको देख लेते हैं बरकर के तो सेट बन, सेट टो है और अगर मैं इसको कमेंड कर दूं और ऐसे कुछ प्रिंट कर दूं ठीक है तो प्रिंट set 1 plus set 2 और अगर इसको मैं run करूँ तो देखना चाहता हूँ कि इसका output क्या आता है तो set and set ना ना unsupported operand तो ऐसा नहीं कर सकते हैं आप लोगों को अगर concatenate करना है जोइन करना है तो आप लोग यूनियन का ही use करोगे ठीक है this will throw an error थी तो मैं बोल देता हूँ error थी तो error देगा यह वाला line तो आप लोग ऐसा नहीं कर सकते बहुत बढ़िया जदा कुछ खास नहीं था set के अंदर बस इतना ही है और यार कभी-कभी आप लोगो यूज करने को मिलेगा set को की भई यहां आपको set के use करना पड़ा है तो आप लोग वड़ी शी आसानी के साथ set का use कर सकते हो तो आज इस वीडियो में बस यार इतना ही और मिलते हैं एक नए वीडियो के साम तब तक के लिए बाय बाय झाल